Hello everyone, हमारी आज की वीडियो में हम चैप्टर 13 की Exercise 13.2 सॉल्व करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are in inverse proportion. हमें ये कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, हमें बताना है कि इनमें से कौन सी हैं जो इनवर्स PROPORTION है। ओके, तो सबसे पहले फर्स्ट है हमें दी हुई है the number of workers on a job and the time to complete the job. यहाँ पर एक तो हमें दिया हुआ है नंबर ऑफ वर्कर्स और दूसरा दिया हुआ है time to complete the job. हमें देखना है कि क्या ये दोनों आपस में इनवर्स PROPORTION है या नहीं है। ठीक है, तो देखो एक हमें चीज दी हुई है number of workers and second one is time. Okay, तो देखो कोई मान लो आपको कोई काम करना है, तो ठीक है, एक इंसान अगर वो काम कर रहा है, अगर एक इंसान वो काम कर रहा है, उसको वो काम कंप्लीट करने में अगर 10 घंटे लग रहे हैं, मान लो 10 घंटे लग रहे हैं, तो अगर मैं पर्सन बढ़ा दूं, अगर एक की जगह वहां पे दो आदमी काम करेंगे तो that mean वो काम खत्म करने में कम समय लगेगा। 10 घंटे की जगह हो सकता है 5 घंटे में हमारा काम खत्म हो जाए। अगर मैं और आदमी बढ़ा दूं आगे, 2 की जगह 4 कर दें, तो अगेन जो टाइम है वो और कम लगेगा, वन, वन और जो, जो भी आ जाता है उतना टाइम लगेगा, डिक्रीज हो जाएगा टाइम हमारा। मीन जैसे जैसे मैं वर्कर जो है इंक्रीज करती जा रही हूँ, वैसे वैसे काम जो है उसको करने का टाइम क्या हो रहा है वो कम होता जा रहा है। That mean एक चीज़ इंक्रीज हो रही है, एक चीज़ डिक्रीज हो रही है। तो जब एक चीज़ इंक्रीज हो रही हो और दूसरी चीज़ डिक्रीज हो रही हो तो उसमें क्या होता है, वो इनवर्स PROPORTION होता है। तो that mean जो नंबर ऑफ वर्कर्स हैं वो क्या है, इनवर्स PROPORTION है time to complete the job. ठीक है, सेकंड हमें दिया हुआ है the time taken for a journey and a distance travel in a uniform speed. मान लो आप एक यूनिफॉर्म स्पीड, मतलब अगर आपने गाड़ी 20 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से चलाई हुई है, पर आवर्स की स्पीड से, तो उसी स्पीड से आप जा रहे हो, तो अगर आप 5 मिनट के लिए वो गाड़ी चलाओगे तब जो डिस्टेंस आप कवर करोगे, आप 5 मिनट के लिए आपने गाड़ी चलाई तब जितना डिस्टेंस कवर करोगे, ठीक है, मान लो 5 मिनट आपने गाड़ी चलाई, आपने 1 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, इतना मिनट चला के। अगर आप 10 मिनट गाड़ी चलाते तब आपने कितना डिस्टेंस कवर करना था, 1 किलोमीटर से ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना था या 1 किलोमीटर से कम डिस्टेंस कवर करना था? ऑब्वियस है, अगर आप 5 मिनट से ज़्यादा गाड़ी चलाओगे, 10 मिनट के लिए गाड़ी चलाओगे तो आप डिस्टेंस भी जो है वो ज़्यादा कवर करोगे। मान लो 2 किलोमीटर आपने डिस्टेंस कवर किया, that mean जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाते जाओगे, जितना ज़्यादा टाइम के लिए आप गाड़ी चलाओगे उतना ज़्यादा डिस्टेंस आप क्या है कवर करोगे। तो यहाँ पर एक चीज़ इंक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज़ भी इंक्रीज हो रही है। That mean this is direct proportion, this is direct proportion. यहाँ पे जो टाइम है वो डायरेक्ट PROPORTION है किसके, डिस्टेंस के। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे डिस्टेंस भी हम ज़्यादा कवर करते जाएंगे, डिस्टेंस भी बढ़ता जाएगा। Third one, area of cultivated land and the crop harvesting. Simple, जितनी ज़्यादा आप फसल उगाओगे, जितनी ज़्यादा फसल उगाओगे उतनी ज़्यादा आपको फसल काटनी पड़ेगी, और जितनी कम फसल उगाओगे उतनी कम आपको फसल काटनी पड़ेगी। तो that mean यहाँ पर भी एक चीज़ अगर इंक्रीज हो रही है, अगर फसल जितनी ज़्यादा उगा रहे हो तो उतनी ज़्यादा आपको काटनी पड़ेगी। अगर फसल जितनी कम कर दोगे, जितनी डिक्रीज कर दोगे, जितनी कम उगाओगे उतनी ही आपको कम फसल काटनी पड़ेगी। एक चीज़ इंक्रीज हो रही है तो दूसरी भी इंक्रीज हो रही है, एक चीज़ डिक्रीज हो रही है तो दूसरी भी डिक्रीज हो रही है। That mean this is also a direct proportion. Clear? हमारा फोर्थ वन है the time taken for a fixed journey. यहाँ पे जर्नी जो है वो हमें फिक्स्ड दी हुई है। मान लो आपको यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये कवर करना है, ये डिस्टेंस फिक्स्ड है कि आपको इतना ही डिस्टेंस कवर करना है। And the speed of the vehicle, आपको बोला है कि ये डिस्टेंस आपने कवर करना है। तो देखो अगर आपकी स्पीड जो है वो कम होगी तो आपको यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कवर करने में टाइम जो है वो ज़्यादा लगेगा। अगर आपकी स्पीड ज़्यादा होगी तो टाइम आपको यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कवर करने में कम लगेगा। मीन अगर आपकी स्पीड जो है, स्पीड अगर इंक्रीज हो रही है तो टाइम क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। स्पीड जैसे जैसे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे कम टाइम लगेगा आपको ये डिस्टेंस कवर करने में। तो एक चीज़ इंक्रीज हो रही है, एक चीज़ डिक्रीज हो रही है। So this is a inverse proportion, this is a inverse proportion. Clear? Fourth one है the population of a country and the area of land per person. यहाँ पे हमें देखना है कि पॉपुलेशन ऑफ कंट्री और जितनी पॉपुलेशन है उनके हर एक पर्सन के लिए लैंड, ठीक है। तो इसको देखो, मान लो एक एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं, ये लैंड है, ठीक है। इसको हमने अगर सिर्फ दो लोगों के बीच डिवाइड करना है, ठीक है, तो हर एक इंसान, हर एक टू, टू लोगों में डिवाइड करना है, तो हर एक बंदे का इतना इतना एरिया आएगा, एक का इतना आएगा और एक का इतना आएगा, ठीक है। ये आ गया पर्सन, पॉपुलेशन मान लेते हैं, और लैंड, लैंड पर पर्सन, हर एक इंसान के हिस्से में कितना लैंड आएगा। अगर पॉपुलेशन कम है, पॉपुलेशन कम है तो हर एक के हिस्से में ज़्यादा ज़्यादा लैंड आएगा। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ाते जाएंगे, जैसे जैसे पर्सन इंक्रीज करते जाएंगे, पहले दो थे तो पर पर्सन के हिस्से में इतना इतना एरिया आ रहा था, अगर इसको चार लोगों में डिवाइड करना हो, पॉपुलेशन बढ़ा दी, दो की जगह चार लोगों में डिवाइड करना है, अब हर एक के हिस्से में सिर्फ इतना इतना लैंड आएगा, लैंड की जो एरिया है वो कम हो गया। अगर इसको और कम कर दें, अब इसको आठ लोगों में अगर बांटना हो तो One two three four five six seven eight, ये एट लोगों में जब डिवाइड किया तब इतना इतना हिस्सा जो है हर एक इंसान के हिस्से में आएगा। That mean जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी वैसे वैसे लैंड जो है वो पर पर्सन वो क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा। तो एक चीज अगर इंक्रीज हो रही है दूसरी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। So this is also a inverse proportion. Clear? हमारा सेकंड क्वेश्चन है, in a television game show, एक टेलीविजन गेम शो है, the prize of money rupees one lakh is to be divided equally amongst the winner. एक गेम शो है जिसमें प्राइज मनी कितना है, वन लाख प्राइज मनी है, तो वो जो है वो इक्वली डिवाइड होगा किसमें, विनर्स में। मीन अगर विनर एक ही निकला, उस गेम शो का एक ही विनर हुआ तो पूरा वन लाख रुपीस उस एक को मिल जाएगा। अगर दो विनर हुए तो ये वन लाख रुपीस उन दोनों में डिवाइड हो जाएगा। मीन एक को पचास हज़ार मिलेगा और दूसरे को भी पचास हज़ार मिलेगा। ऐसे ही जैसे जैसे विनर्स इंक्रीज होते जाएंगे तो जो प्राइज मनी है वो क्या हो जाएगा, वो डिक्रीज होता जाएगा। पर पर्सन हर एक इंसान के हिस्से में कम कम आता जाएगा। एक का अगर एक को एक ही विनर होगा तो उसको पूरा वन लाख मिल जाएगा। अगर टू विनर हुए तो प्राइज मनी कम हो गया ना, एक को कितना मिल रहा है अब फिफ्टी थाउजेंड एक को, फिफ्टी थाउजेंड एक को। ऐसे ही जब थ्री हो जाएंगे, फोर हो जाएंगे, फाइव हो जाएंगे, विनर इंक्रीज होते जाएंगे तो प्राइज मनी क्या हो जाएगा, प्राइज मनी डिक्रीज। तो that mean this is a inverse proportion. ये क्या है, inverse proportion है। Complete the following table and find whether the prize money given to an individual winner is directly or inversely proportion to the number of winners. एक तो हमें बोला कि ये टेबल हमें कंप्लीट करना है कि अगर एक विनर है तो इतना प्राइज मनी मिल रहा है, दो विनर है तो प्राइज मनी इतना इतना मिल रहा है पर पर्सन। ऐसी फोर, फाइव, एट, टेन और ट्वेल्व का फाइंड आउट करना है। और हमें बताना है कि ये डायरेक्टली PROPORTION है या इनवर्सली PROPORTION है। तो ये तो मैंने आपको क्लियर कर दिया, इस पहले दो से ही पता चल रहा है। देखो नंबर ऑफ पर्सन इंक्रीज हो रहे थे, पहले एक ही विनर था फिर दो विनर हो गए, तो जो प्राइज मनी है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। पहले वन लाख था फिर फिफ्टी थाउजेंड हो गया। तो यहाँ से इस क्वेश्चन का तो आंसर मिल गया कि ये क्या है, inverse PROPORTION है, inverse PROPORTION है। ठीक है, अब हमें ये फाइंड आउट करना है। तो आप जानते हो जब भी inverse PROPORTION होता है तो क्या होता है, एक्स वाई का मल्टीपल जो होता है वो हमेशा कांस्टेंट आता है। मीन इन सबके मल्टीपल क्या होंगे, वो कांस्टेंट होंगे। अगर ये कांस्टेंट है that mean one into one into one lakh is equal to, इन दोनों का मल्टीपल किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा, इसके भी इक्वल होगा, ये सभी आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ हम इसको y one, y two, y three, y four and y five मान लेते हैं, जिनके हमें वैल्यू निकालनी है। तो हमारा वाई वन पहले हम इसको निकाल लेते हैं, तो one into one lakh is equal to four into y one. अब इसको सॉल्व कर लो, फोर यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो one into one lakh divided by four is equal to y one. तो ये हमारा क्या होता है, कैंसिल आउट हो जाता है, four one are four, four two are eight, four Five are twenty and one two three. तो वाई वन हमारा यहाँ आ गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। मीन अगर हमारे चार विनर्स आ गए तो हर एक के हिस्से में कितने कितने पैसे आएंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आएंगे। ऐसे ही हम फाइव का निकालते हैं कि अगर हमारे फाइव विनर्स आ गए तो हमारा प्राइज मनी कितना कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा हर एक में, तो वो आ जाएगा again same one into one lakh is equal to, अब आएगा five into Y two, five into Y two, again five यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो one into one lakh upon five is equal to Y two, five one are five two are ten, one two three four, one two three and four. तो अब कितना आ गया वाई टू हमारा ट्वेंटी थाउजेंड। मीन अगर फाइव विनर्स आए तो हर एक के हिस्से में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज आएंगे। ऐसे ही आप एट, टेन और ट्वेल्व का फाइंड आउट कर सकते हो। आपको जस्ट क्या करना है, एक्स और वाई का मल्टीप्लिकेशन जो है वो इक्वल करना है जो भी आपको टर्म बनानी है। क्लियर। हमारा थर्ड क्वेश्चन है, Rahman is making a wheel using spokes. Rahman जो है वो व्हील बना रहा है, व्हील मतलब ये देखो आप व्हील देख रहे हो, व्हील बना रहा है। तो किसकी हेल्प से, स्पोक्स यूज करके। ये बीच में उसके स्पोक्स लगे हैं, ये आपका व्हील आ गया और ये जो लगे हुए हैं ये चीज, ये आ गए स्पोक्स। ठीक है। He wanted to fix equal spokes in each a way that the angle between any pair of consecutive spoke are equal. उसने ये स्पोक्स इस तरीके से लगाने हैं कि कोई भी दो अगर आप स्पोक पकड़ लो, कोई भी दो कॉन्सिक्यूटिव स्पोक ले लो, उसके बीच का जो एंगल होगा वो हमेशा सेम होगा। अगर ये दोनों ले लो तब भी एंगल उतना ही होगा, ये दोनों ले लो तब भी एंगल उतना होगा, ये दोनों ले लो तब भी एंगल उतना ही होगा। ठीक है। Help him by completing the following table. तो उसको ये टेबल हमें कंप्लीट करके बताना है कि अगर उसने फोर स्पोक्स लगाए हैं तो बोला कि हर एक स्पोक के बीच कितना कितना डिग्री का एंगल होगा, नाइन्टी डिग्री का। अगर सिक्स स्पोक बनाए हैं तो एंगल हमारा सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अब हमें फाइंड आउट करना है अगर एट होगा तो कितने डिग्री का एंगल होगा, अगर टेन होगा तो कितने डिग्री का एंगल होगा। क्लियर। तो यहाँ पर आप फर्स्ट टू से ही चेकआउट कर सकते हो, जैसे जैसे नंबर ऑफ स्पोक्स जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं वैसे वैसे जो एंगल है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है। जब फोर स्पोक्स थे तब एंगल जो है वो नाइन्टी डिग्री का था, जब सिक्स स्पोक्स हुए तब एंगल सिक्सटी डिग्री का हो गया। तो जैसे जैसे एक चीज इंक्रीज हो रही है दूसरी चीज डिक्रीज हो रही है, तो that mean this is a inverse proportion. Clear. अगर ये इनवर्स proportion है तो that mean इसका मल्टीपल जो है वो कांस्टेंट होगा, एक्स और वाई का मल्टीपल कांस्टेंट होगा। तो हमें ये टर्म्स निकालनी है, जो हमें टर्म्स निकालनी है उसको एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री मान लेते हैं हम। तो सबसे पहले हमें देखना है कि अगर उसने एट स्पोक्स लगाए तब एंगल जो है वो कॉन्जिक्यूटिव स्पोक्स के बीच कितना बनेगा। तो सेम चीज four into ninety, four into ninety वो किसके इक्वल आ जाएगा, एट into X one. Eight यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके हो जाएगा divide, four into ninety divide by eight is equal to X one. Four one are four, four two are eight, two one are two, two four are eight and two five are, तो ये आ गया फोर्टी फाइव डिग्री। मीन अगर एट स्पोक्स हुए तो हर एक एंगल कितने डिग्री का हो जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री का होगा। हो गया ना इंक्रीज, जैसे ही स्पोक्स फिर से बढ़े तो पहले सिक्सटी का था, अब फोर्टी फाइव डिग्री का हो गया। ऐसे ही टेन का निकाल लेंगे, अगर टेन डिग्री का होगा तो उसके लिए हम निकालेंगे मीन अगर टेन स्पोक्स होंगे तो कितना होगा। Again four into ninety is equal to, अब इन दोनों के मल्टीपल के इक्वल कर लेंगे, ten into X two, ten यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड हो जाएगा, four into ninety upon ten is equal to X two, ये जीरो ये zero cancel, four nine are thirty six. तो that mean अगर टेन स्पोक्स वो लगाएगा तो हर एक कॉन्जिक्यूटिव, जो दो कॉन्जिक्यूटिव स्पोक्स होंगे उनके बीच का एंगल कितना होगा, थर्टी सिक्स डिग्री का, मीन थर्टी सिक्स डिग्री। ऐसे ही आप ट्वेल्व का फाइंड आउट कर सकते हो कि अगर ट्वेल्व स्पोक्स लगाए तब हर एक दो कॉन्जिक्यूटिव स्पोक्स के बीच कितने डिग्री का एंगल होगा। इसके साथ ही हमें और इसके पार्ट दिए हुए हैं, आगे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। Are the number of spokes and the angles formed between the pair of consecutive spokes inverse proportion? कि जो नंबर ऑफ स्पोक्स हैं और जो उनके बीच का एंगल बन रहा है, क्या वो दोनों आपस में इनवर्स PROPORTION है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो, वो तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि एक चीज इंक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज क्या हो रही है, डिक्रीज होती जा रही है। तो that mean ये क्या है, इनवर्स PROPORTION है। तो यस, यहाँ लिख देंगे yes, this is inverse proportion. Clear. Second part हमें बोला हुआ है calculate the angle between a pair of consecutive spokes on a wheel with 15 spokes. बोला कि अगर उस व्हील में 15 स्पोक्स होंगे तो दो कॉन्जिक्यूटिव स्पोक्स के बीच का एंगल कितना होगा। अगेन यहाँ पे मीन अगर 15 स्पोक्स हो गए, हमने स्पोक्स बढ़ा दिए, अगर 15 स्पोक्स हो गए तब कितने डिग्री का एंगल होगा। तो सेम इसी वे से आप निकाल सकते हो। यहाँ पे लेट कर लो कि एक्स फोर एंगल होगा तो वो हमारा same four into ninety is equal to fifteen into X four. तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके हो जाएगा डिवाइड, तो इसको कैंसिल आउट कर दो, ये हमारा हो जाएगा three five are fifteen, three three are three zero are five one are five six are, तो फोर सिक्स आर ट्वेंटी फोर डिग्री। अगर फिफ्टीन स्पोक्स होंगे तो हमारा हर एक एंगल ट्वेंटी फोर डिग्री का होगा। क्लियर। और इसका थर्ड हमें पार्ट दिया हुआ है साथ में, उसमें पूछा हुआ है how many spokes would be needed if the angle between a pair of consecutive spoke is forty degree. यहाँ पे बोला है कि अगर दो कॉन्जिक्यूटिव पेयर ऑफ स्पोक्स के बीच का एंगल फोर्टी डिग्री हो तब हमें बताना है कि स्पोक्स कितने होंगे। यहाँ पर हमें एंगल दे दिया कि इनके बीच का एंगल अगर फोर्टी डिग्री हो तो ये कितने स्पोक्स फिर लगेंगे। तो यहाँ पर अगर हम एक और पार्टीशन यहाँ पे कर लें, यहाँ पे हमें एंगल दिया है, एंगल बिटवीन स्पोक्स दिया है, अगर फोर्टी डिग्री हो तब कितने स्पोक्स लगेंगे। तो इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको हम वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो सेम वही प्रोसीजर होगा कि फोर इंटू नाइन्टी Four into ninety degree is equal to किसके इक्वल होगा, y into forty, y into forty, forty यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, फोर्टी यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड हो जाएगा, तो four into ninety divide by forty is equal to y. ये जीरो ये जीरो कैंसिल, फोर और फोर कैंसिल, नाइन बच गया आंसर। तो दैट मीन अगर हर एक स्पोक्स के बीच एंगल फोर्टी डिग्री का होगा तो कितने स्पोक्स लगेंगे, कितने नंबर ऑफ स्पोक्स लगेंगे, नाइन स्पोक्स लगेंगे। क्लियर। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, if a box of sweet is divided among twenty four childrens. एक मिठाई का डब्बा है या आप चॉकलेट्स मान सकते हो, चॉकलेट्स हैं, तो उसको जब हम चौबीस बच्चों में बांटते हैं वो चॉकलेट्स, तो हर एक के हिस्से में पांच पांच चॉकलेट्स आती हैं, ठीक है। अगर आपके पास ट्वेंटी फोर बच्चे हैं तो हर एक के हिस्से में कितनी चॉकलेट्स आ रही हैं, फाइव फाइव चॉकलेट्स आ रही हैं, ठीक है। ये चिल्ड्रन आ गए और ये आ गई चॉकलेट्स, हम चॉकलेट मान लेते हैं कि उस बॉक्स में चॉकलेट है, ठीक है। How many would each get if the number of childrens is reduced by four. बोला कि अगर चौबीस में से चार बच्चे कम हो जाएं, चौबीस में से चार बच्चे कम करने का मतलब कितना आ गया, ट्वेंटी फोर माइनस फोर, मीन अगर ट्वेंटी बच्चे हों तब वो चॉकलेट्स हर एक के हिस्से में कितनी कितनी आएंगी, हमें ये देखना है। देखो अगर चॉकलेट्स जो हैं, चॉकलेट्स तो उतनी ही रहेंगी, वो जितनी है वो उतनी रहेंगी। तो अगर मान लो कि अगर आपके पास दस चॉकलेट्स हैं, ठीक है, आपको वो दो बच्चों में बांटनी है, सिर्फ दो बच्चों में, तो उनके हिस्से में कितनी कितनी चॉकलेट आएगी, हर एक के बच्चे के हिस्से में पाँच पाँच आएंगी, एक को पाँच और दूसरे को भी पाँच। अगर हम बच्चे इंक्रीज कर दें, अगर बच्चे इंक्रीज कर दें, दो की जगह अगर हम चार बच्चे कर लें, तो उन चार बच्चों के हिस्से में कितनी कितनी चॉकलेट आएगी, वो आ जाएगी टू एंड हाफ, इतनी इतनी आएगी। अगर हम बच्चे डिक्रीज कर दे, पहले दो बच्चे थे अब एक कर दिया कि अगर एक ही बच्चा है तो उसके हिस्से में कितनी चॉकलेट आएगी, वो आएगी टेन। दैट मीन देखो जैसे जैसे बच्चे इंक्रीज हो रहे हैं, पहले एक बच्चा था तो दस चॉकलेट थी, दो बच्चे किए तो पाँच हो गई, चार बच्चे हुए तो टू एंड हाफ हो गई। मीन जैसे जैसे नंबर ऑफ चिल्ड्रन बढ़ रहे हैं तो चॉकलेट्स जो हैं, जो स्वीट्स हैं, वो डिस्ट्रीब्यूशन कम होती जा रही है, हर एक के हिस्से में कम आती जा रही है। तो एक चीज़ इंक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज़ क्या हो रही है, डिक्रीज। तो this is also a inverse proportion. तो एक हमारा यहाँ पे बॉक्स बन जाएगा नंबर ऑफ चिल्ड्रन का और दूसरा बन जाएगा स्वीट्स का, नंबर ऑफ स्वीट्स पर चिल्ड्रन, कि हर एक चिल्ड्रन के हिस्से में कितनी स्वीट आ रही है। तो जब हमें बोला कि ट्वेंटी फोर बच्चे हैं तब कितनी आ रही है, पाँच पाँच स्वीट हर एक के हिस्से में आ रही है। अगर चार बच्चे कम हो गए, that mean twenty four minus four, twenty बच्चे हो गए, तब कितनी स्वीट आएगी, इसको हम एक्स मान लेते हैं। तो वही इनवर्स प्रोपोर्शन है, तो twenty four into five is equal to twenty into x. ये यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके हो जाएगा divide, twenty four into five upon twenty Is equal to x. Five one are five four are four one are four six are, तो एक्स आ गया सिक्स। मीन अगर बच्चे ट्वेंटी बच्चे होंगे तो हर एक के हिस्से में सिक्स सिक्स चॉकलेट्स आएंगी। क्लियर? हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, a farmer has enough food to feed twenty animals in his cattle for six days. एक फार्मर है, उसके पास इतना खाना है कि वो अपने बीस जानवरों को वो खाना छः दिन तक खिला सकता है। ठीक है, एक फार्मर है, उसके पास कितने एनिमल्स हैं? उसके पास ट्वेंटी एनिमल्स हैं और उसके पास जो खाना है वो इतना है कि वो उनको छः दिनों तक वो खाना खिला सकता है। ठीक है, how long would the food last if there were ten more animals in this cattle. बोला है कि अगर उसके पास दस और एनिमल्स होते हैं, मीन अगर उसके पास पहले ट्वेंटी एनिमल्स थे उसमें दस और ऐड हो जाते हैं, मीन थर्टी। अगर उसके पास थर्टी एनिमल्स होते तब वो खाना कितने दिनों तक चलना था, तो इसको हम एक्स मान लेते हैं। यहाँ पर भी देखो, अगर एनिमल कम है तो ऑब्वियस है खाना ज़्यादा दिनों तक चलेगा। जैसे जैसे एनिमल्स बढ़ते जाएंगे तो डेज कम होते जाएंगे, खाना उतनी जल्दी खत्म होता जाएगा। क्लियर ना? जैसे जैसे एनिमल्स बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे खाना जल्दी खत्म हो जाएगा। तो एक चीज़ जैसे जैसे इंक्रीज हो रही है, दूसरी चीज़ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो this is also a inverse proportion. तो यहाँ पर भी इनका मल्टीप्लिकेशन जो होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो वो हम कर लेंगे twenty into six is equal to thirty into x. अब यहाँ पे थर्टी मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके हो जाएगा divide. Twenty into six divide by thirty is equal to x. ये जीरो ये zero cancel, three one are three two are two two are four. तो that mean अगर उसके पास तीस जानवर होंगे तो उसका खाना जो है, जो उसके पास खाना पड़ा हुआ है वो सिर्फ चार दिनों तक चलेगा। क्लियर?
I hope बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Please like and subscribe my channel. Bye.